अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है उमैर, आप देख रहे हैं iDeviceInfo YouTube channel. आज के इस वीडियो के अंदर मैं iOS 15.3 Developer Beta 1 के बारे में बात करने वाला हूँ। मुझे तकरीबन इसको 2 से 3 दिन हो गए यूज़ करते हुए और ये इसका मिनी रिव्यू वीडियो। इसके अंदर मैं बात करूंगा Geekbench Score की, परफॉर्मेंस की और battery life की। So let's begin the video with the Geekbench Score. तो सबसे पहले हम Geekbench Score की जो है वो बात कर लेते हैं। यहाँ पर मैं आपको Geekbench Score दिखा देता हूँ 15.3 के ऊपर। ये अभी मैंने थोड़ी देर पहले किया और मुझे देखने को मिला है 913 सिंगल कोर के ऊपर और 913 सिंगल कोर के ऊपर 4 पॉइंट का फ़र्क है, ज़्यादा फ़र्क नहीं है। मल्टी कोर के ऊपर 2190, काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर फ़र्क है एवरेज वाले से iphone 8 के ऊपर। ये मुझे जो है वो स्कोर जो है वो देखने को मिली है। अब बात करते हैं, क्योंकि मुझे 3 दिन हो गए इसको यूज़ करते हुए, तो इसकी परफॉर्मेंस और battery life मुझे 3 दिन में कैसी देखने को मिली है और कोई अगर इशू है तो उसके बारे में मैं यहाँ पर बात करूँगा। सबसे पहले परफॉर्मेंस के बारे में बात कर लेते हैं। परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा अच्छी है, बेहतर है। iOS 15.2 से भी मुझे अच्छी देखने को मिली है। अब iOS 15.2 के अंदर मैंने एक बात की थी कि मुझे एक इशू देखने को मिला है जहाँ पर फ़ोन बिल्कुल स्टक हो जाता है और वो कुछ मिनट स्टक रहता है और बहुत हल्का हल्का, मतलब बहुत ही स्लो हो जाता है, बहुत इंतहा का स्लो हो जाता है, इतना स्लो कि आप एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते कि आईफोन इतना स्लो होगा। वो इशू मुझे बीटा 1 15.3 के ऊपर देखने को नहीं मिला, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। यानी कि iOS 15.3 का बीटा 1 15.2 से बेहतर परफॉर्म कर रहा है यहाँ पर। एक चीज़ battery life के बारे में बात करूँ तो मुझे battery life भी अच्छी देखने को मिली है। इतना कोई ड्रामेटिक फ़र्क नहीं देखने को मिला क्योंकि 15.2 में battery life काफ़ी अच्छी थी 15.1 से, और ये तो 15.3 का बीटा 1 है, तो मुझे battery life वैसे ही देखने को मिली जैसे 15.2 पे देखने को मिली थी, जो कि अच्छी चीज़ है। battery life अच्छी है यहाँ पर, battery life में ऐसा कोई भी इशू वगैरह मुझे यहाँ पर देखने को नहीं मिला। तो मैं यहाँ पर कह सकता हूँ ईजिली परफॉर्मेंस और battery life 15.3 beta 1 की दोनों चीज़ें iOS के पिछले सारे 15.1 के जितने भी वर्जन थे 15.2 भी इवन अच्छी है, परफॉर्मेंस सारा कुछ अच्छा है। अब एक इशू की यहाँ पर मैं बात करना चाहता हूँ जो मुझे 15.2 के ऊपर देखने को मिला था, 15.1 के ऊपर वो इशू देखने को मुझे नहीं था मिला। वो ये इशू है कि भाई मुझे व्हाट्सएप के नोटिफिकेशन नहीं आते। अगर मैं इसका नॉर्मल फ़ोन यूज़ कर रहा हूँ, मुझे व्हाट्सएप के नोटिफिकेशन कभी कभार, हमेशा ऐसा नहीं होता, कभी कभार ऐसा होता है कि नोटिफिकेशन नहीं आते, और जब मैं व्हाट्सएप चेक करता हूँ तब वो व्हाट्सएप रिफ्रेश होता है और साथ ही मुझे मैसेजेस आते हैं। यानी कि अगर मैं व्हाट्सएप ओपन ना किया हो तो अगले बंदे को मैं ऑफलाइन शो रहा होता हूँ और सिंगल टिक हो रहा होता है, डबल टिक भी नहीं हो रहा होता, मैसेज डिलीवर नहीं हो रहे होते। जब मैं व्हाट्सएप चलाता हूँ साथ ही मैसेज डिलीवर हो जाते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा अनोइंग इशू है। ये मुझे किसी वर्जन 15.1 पे भी देखने को नहीं था मिला, लेकिन 15.2 के ऊपर आने के बाद बीटास में मुझे देखने को मिला था और ये इशू अभी भी चल रहा है 15.3 beta 1 में। लेकिन इसके अलावा सारी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है। 15.2 में जो स्टक हो रहा था फ़ोन बहुत बुरी तरह, वो भी यहाँ पर नहीं हो रहा है, परफॉर्मेंस अच्छी है। ऑब्वियसली अब ये मैंने सिर्फ 2-3 दिन यूज़ किया है तो इसका एक मिनी रिव्यू है, इसके ऊपर डिटेल रिव्यू वीडियो भी मैं बनाऊंगा कुछ दिनों के अंदर इसको फर्दर यूज़ करने के बाद। So make sure to subscribe the channel और आप मुझे Instagram और Twitter पर फॉलो कर सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पर दिए गए हैं। वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल को करना सब्सक्राइब। मैं फिर मिलूंगा आपसे अगली वीडियो के अंदर, तब तक अपना ख्याल रखो। अल्लाह हाफिज़, see you in the next video, peace out.